क्या आप जानते हैं दुनिया की सबसे पुरानी मूर्ति उन्नीस सौ उनसठ में नेपाल में एक बौद्ध भिक्षु को मिली थी। बाद में वह बौद्ध भिक्षु इसे तिब्बत ले आया। जब चीन ने तिब्बत पर हमला कर अपने कब्जे में ले लिया तो इस बौद्ध ने मूर्ति को अमरीकी सी आई ए के हाथों सौंप दिया। इस मूर्ति के साथ एक हस्तलिखित पांडुलिपि भी मिली, जिसके अनुसार इसे शिव की मूर्ति समझा गया, परंतु गहन अध्ययन के बाद इसे विष्णु की मूर्ति पाया गया। इस मूर्ति का साइज आठ एक्स आठ एक्स आठ था। कार्बन डेटिंग टेस्ट से इसे छब्बीस हजार चार सौ पचास BC वर्ष से अधिक पुराना बताया गया। सी आई ए ने इसे एक लकड़ी के डिब्बे जिसका कोड था S D circus M U S T U R D शून्य एक आठ तीन में बंद कर एक अमरीकी आर्मी बेस कैंप में सुरक्षित रख दिया। आधिकारिक आंकड़ों से पता चल कि यह मूर्ति नवपाषाण काल से बहुत पहले मतलब लगभग उनतीस हजार साल पुरानी मूर्ति है। इसके साथ मिली पांडुलिपि पर भाषा उस समय की थी जब भाषा के अस्तित्व के बारे में सोचना मुश्किल था। पांडुलिपि में मूर्ति के नाम का उल्लेख किया है कल्प महाआयुष्म रस विग्रह। सी आई ए फाइलों में संक्षिप्त रूप में कल्प विग्रह लिखा गया। आइकिया ने कुछ परीक्षण किए। उन्नीस दिनों तक इसे पानी में रखा गया और पानी आवेशित हो गया। आवेशित पानी असामान्य था। प्रायोगिक तौर पर इसे कई लोगों को पिलाया गया। आश्चर्यजनक रूप से इन सभी की आयु सौ वर्ष से अधिक पाई गई। यह मूर्ति और पांडुलिपि उन्नीस सौ छियासठ में चोरी हो गई। इसे खोजने की कोशिश अभी भी जारी है।